Hi dear and welcome back to educaptain. So आज हम अपने Pronoun के सिलसिले को बिल्कुल फाइनल करते हैं और ये आज हमारा Pronoun का सेशन नंबर 3 है। मुझे उम्मीद है इससे पहले आप Pronoun का सेशन नंबर 1 और सेशन नंबर 2 देखने के बाद ही आगे बढ़ रहे हैं। सो बिना समय वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं। सो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, हमारा पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आ रहा है, सो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए हम कहाँ कमी कर रहे हैं सो that हम उसको इंप्रूव कर सकें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो चलिए यार, अब बिना समय वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं। सो रूल नंबर 6 तक हम लास्ट सेशन के अंदर बात कर चुके थे। आज हमें रूल नंबर 7 सीखना है और रूल नंबर 7 क्या है, जब भी हमारा रिलेटिव Pronoun आता है तो रिलेटिव Pronoun के बाद जो वर्ब होती है, ध्यान से समझना, रिलेटिव Pronoun के बाद जो वर्ब होती है वो एक्चुअली रिलेटिव Pronoun के आगे वाले वर्ड के ऊपर डिपेंड करती है। मैं क्या बात कर रहा हूँ, he is the boy who dash stolen my pen. अब यहाँ पे हु क्या हो गया सर, ये मेरा रिलेटिव Pronoun हो गया, राइट। तो ये जो वर्ब होगी ये इस रिलेटिव Pronoun के आगे वाला जो वर्ड होगा लाइक बॉय, ये उसके ऊपर डिपेंड करेगी। ये बॉय क्या है, आप कहेंगे कि सर ये सिंगुलर है, तो वर्ब भी कैसी आएगी, सिंगुलर ही आएगी। तो क्या हो जाएगा, he is the boy who has stolen my pen. Correct है। आगे चलते हैं। This is the right girl who dash making a noise in the class. अब यहाँ पे ये मेरी वर्ब हो गई, मुझे वर्ब बतानी है। अगेन यहाँ पे हु मेरा क्या हो गया सर, ये मेरा रिलेटिव Pronoun हो गया। तो ये वर्ब किस पे डिपेंड करेगी, उसके आगे वाली वर्ड के ऊपर। वर्ड क्या है, गर्ल, सिंगुलर है, तो क्या हो जाएगा सर, वॉज हो जाएगा। ठीक है। अगर यहाँ पे ऐसे होता like these are the girls, ठीक है, हु के बाद आपको बताना होता क्या वर्ब आती, तो यहाँ पे अगर आपको वॉज या फिर वर के अंदर बताना होता तो आप किसको सेलेक्ट करते, वर को। क्यों? क्योंकि इस रिलेटिव Pronoun से पहले क्या है, गर्ल्स है, और गर्ल्स क्या है, प्लूरल है, तो यहाँ पे मेरा वर हो जाता। बात आएगी समझ में। तो हमने क्या देखा रूल नंबर 7, रिलेटिव Pronoun के बाद जो भी वर्ब आती है वो रिलेटिव Pronoun से पहले जो वर्ड होता है उसके ऊपर डिपेंड करती है। क्लियर है? छोटा सा रूल है, प्यारा सा रूल है। आगे चलते रूल नंबर 8। रूल नंबर 8 का जिक्र करता हूँ। रूल नंबर 8 कहता है कि इट के साथ जो भी मेरी हेल्पिंग वर्ब आती है, हेल्पिंग वर्ब कौन सी होती है, is, am, are, was, were, ये क्या होगी, मेरी हेल्पिंग वर्ब हो गई। Then उसके बाद जो भी Pronoun आएगा तो ये Pronoun हमेशा मेरा किसके अंदर आएगा सर, सब्जेक्टिव केस के अंदर आएगा। किसके अंदर आएगा, सब्जेक्टिव केस या फिर नॉमिनेटिव केस के अंदर आएगा। मैंने क्या बोला, it is dash. अब देखो यहाँ पे Pronoun बताना है आपको, ये इट हो गया, ठीक है। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब का क्या आ गई मेरी, इज आ गई। उसके बाद ये जो Pronoun होगा ये क्या होगा, सब्जेक्टिव केस का, तो क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। It is he who should be punished. ये करेक्ट है सर, ये करेक्ट ग्रामर है आपकी, राइट। इसके बाद अगर मैं कह रहा हूँ it is, अब यहाँ पे डैश, अगेन मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ पे मेरा सब्जेक्टिव Pronoun ही हो जाएगा। It is she who told me to give the documents to the police. बात आई समझ में। अगर इसी के अंदर मैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की बात करता हूँ, इंटेरोगेटिव क्या होता है, जिसको प्रश्नवाचक संख्या प्रश्नवाचक सेंटेंसेस कहा जाता है, जिसके अंदर आप प्रश्न पूछ रहे होते हो। तो उसके अंदर क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब मेरी आगे आ जाती है, ठीक है, फिर उसके बाद इट होता है और ये Pronoun, और अगेन ये Pronoun मेरा कैसा होगा, ये Pronoun सर मेरा होगा सब्जेक्टिव केस, ठीक है। जैसे कि वॉज it, अब ये देखो वॉज मेरा हेल्पिंग वर्ब आ गया, इट मेरा यहाँ पर है, अब ये जो मेरा Pronoun है ये मेरा सब्जेक्टिव ही हो गया, तो क्या हो जाएगा she, was it she who did it for you, ये मेरा करेक्ट होगा सर, ठीक है। Again it is dash who, it is क्या हो जाएगा, अब ये सब्जेक्टिव आएगा तो it is ही हो जाएगा, it is he who, आगे जो भी आपका सेंटेंस होगा, ठीक है, बात आई समझ में। अगेन देखो was it dash who had to face the punishment, अब ये यहाँ पे क्या होगा, मेरा जो Pronoun है सब्जेक्टिव केस का होगा, तो सब्जेक्टिव क्या हो जाएगा मेरा I, was it I who had to face the punishment, बात आई समझ में। अब आपने अक्सर यहाँ पे देखो आपने गलतियां सुनी होगी, आपने कहा कोई आपको बोलता है who is at the door, आप बोलते हो it's me, but it's me नहीं होता। आपने देखो ये इट्स जो है इसका क्या मतलब हो गया, it is हो गया, है ना, it is हो गया, तो it is I होगा। क्यों, हमने अभी देखा है कि यहाँ पे जब भी मेरा इट लगा हो और उसके बाद कोई हेल्पिंग वर्ब लगी हो जो कि इज लगा है, तो उसके बाद जो भी मेरा Pronoun आता है क्या होता है, सब्जेक्टिव केस का होता है। तो ये मेरा गलत होगा, it is it's me गलत होता है, it is I ये करेक्ट है, it's I ये मेरा करेक्ट ग्रामर है सर। बात है समझ में। यही छोटी छोटी चीज़ें तो हमें सीखनी है, इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों को तो बिल्ड करेंगे हम, ताकि एग्जामिनर हमसे किसी भी तरीके से घुमा के क्वेश्चन पूछ ले, हम ईजिली आंसर कर जाएं। आगे चलते हैं, रूल नंबर 9 की ओर प्रस्थान करते हैं। रूल नंबर 9 क्या कहता है, रूल नंबर 9 है आपका 1 का रूल। अब ये 1 का रूल क्या है, देखो सर 1 जो है आपने दो तरीके से सुना होगा। पहली बात तो 1 एक नंबर को बता रहा है, 1 मतलब नंबर है ना, और दूसरा 1 जो है किसी पर्सन को भी रेफर कर रहा होता है, ठीक है, किसी पर्सन को भी रेफर कर रहा होता है। लेकिन यहाँ पे हमें 1 से मतलब नहीं है, जो नंबर वाला 1 है उससे मतलब नहीं है। अगर मेरा 1 जो है वो सेंस कैसी दे रहा है, वो एक पर्सन वाली अगर सेंस दे रहा है तो उसका जो पॉजेसिव बनेगा, बात ध्यान से समझना, उसका जो पॉजेसिव आप दिखाओगे, उसका अधिकार जो दिखाओगे वो आप किससे दिखाओगे, वो दिखाओगे वंस से, ठीक है। एग्जामिनर अक्सर क्या करता है, आपको इसका जो पॉजेसिव है वो हिज लगा के देता है, ठीक है, मैस्कुलिन लगा के देता है, लेकिन आपको हिज नहीं लगाना। वन जब भी आपको एक पर्सन की सेंस देगा तो वहां पे उसका पॉजेसिव, उसका अधिकार वंस से ही दिखाना पड़ेगा। क्या बात करो, एग्जाम्पल लेता हूं, आपको समझ में आएगा। देखो one must keep his promises, तो यहाँ पे ये वन जो है ये लोगों की बात कर रहा है ना, पर्सन की सेंस दे रहा है कि सबको अपने प्रोमिसेस पे खरे उतरना चाहिए, है ना, अपने प्रोमिसेस को रखना चाहिए। तो one must keep his promises नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, one must keep one's promises. तो उनके जो प्रोमिसेस है तो क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, तो क्या हो जाएगा, वंस हो जाएगा। बात आई समझ में। आगे देखो, one has to do his work himself, तो यहाँ पे मतलब कि किसी पर्सन को अपना काम खुद से करना चाहिए, तो यहाँ पे हिज नहीं आएगा, हिमसेल्फ नहीं आएगा, क्या आएगा? One has to do one's work oneself. बात आई समझ में? तो ये जो पॉजेसिव है हमें किससे दिखाना है? वंस से दिखाना है। बात आई समझ में? आगे देखो, one should respect one's elders, ये बिल्कुल ठीक है मेरा, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर। आगे चलते हैं sir, rule number 10। Rule number 10 क्या कहता है? अगर आपके पास दो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट 1 एंड सब्जेक्ट 2, ठीक है, और अगर आपके ये दोनों सब्जेक्ट्स कुछ वर्ड्स में लिख रहा हूं लाइक विद, ठीक है, then along with, ठीक है, then उसके बाद टुगेदर विद, ठीक है, then उसके बाद एज वेल एज। अगर ये दो सब्जेक्ट्स आपके इन वर्ड से कनेक्टेड है, मतलब कि आपके पास आया सब्जेक्ट 1, then ये वर्ड, then subject 2, तो इनके आगे आने वाली जो वर्ब होगी, इनकी जो आगे आने वाली वर्ब होगी वो किसके ऊपर डिपेंड करेगी? वो डिपेंड करेगी आपकी सब्जेक्ट 1 के ऊपर। ठीक है, क्या बात कर रहा हूं, एग्जाम्पल लेते बहुत तसल्ली से समझाने की कोशिश करूंगा। कहता है Mohan along with his friends. अगर आप यहाँ पे देख रहे हो तो मोहन मेरा क्या हो गया सर? सब्जेक्ट 1 हो गया, फ्रेंड्स क्या हो गए? सब्जेक्ट 2। इसके आगे आने वाली जो वर्ब है, देखो ये कनेक्टेड किससे है? ये कनेक्टेड है सर आपका अलोंग से, है ना, किससे कनेक्ट है? अलोंग विद से कनेक्टेड है, ये देख रहे हो आप यहाँ पे अलोंग विद से। तो subject 1 subject 2 along with से कनेक्टेड है, तो वर्ब किसके ऊपर डिपेंड करेगी? मोहन के ऊपर डिपेंड करेगी। मोहन बाबू कैसे हैं? मोहन बाबू हमारे सिंगुलर है, तो वर्ब भी हमारी सिंगुलर ही आ जाएगी। क्या आ जाएगा? इज आ जाएगा। Mohan along with his friends is watching TV. बात आई समझ में? आगे देखते हैं। The minister together with all his followers dash shot dead. अब यहां पे देखो मिनिस्टर क्या हो गया मेरा सब्जेक्ट 1, फॉलोअर्स क्या हो गए सब्जेक्ट 2, किससे कनेक्टेड है? टुगेदर विद से कनेक्टेड है। तो यहां पर क्या हो गया मेरा subject 1 subject 2 together with से कनेक्टेड है, तो यहां पर मेरा क्या हो जाएगा, ये जो मेरी हेल्पिंग वर्ब है ये किसके ऊपर डिपेंड करेगी? सब्जेक्ट 1 पे। मिनिस्टर साहब क्या है? सिंगुलर है, तो हेल्पिंग वर्ब क्या आ जाएगी? सिंगुलर आ जाएगी। बात आई समझ में? The minister together with all his followers was shot dead. बात आई समझ में? आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे कितना कुछ आपको सीखने को मिल जाएगा ना इसके अंदर, आप खुद फील करना। आपने सुना होगा I as well as you are a teacher. बोलने में आपको ठीक लग रहा है बट सर ये गलत है। कैसे? I as well as you, I क्या हो गया सब्जेक्ट 1, you क्या हो गया सब्जेक्ट 2, किससे कनेक्टेड है? एज वेल एज से। तो ये जो मेरी हेल्पिंग वर्ब आएगी किसके ऊपर डिपेंड करेगी सर? ये सब्जेक्ट 1 पे डिपेंड करेगी। सब्जेक्ट 1 क्या है? आई, आई के साथ वर्ब क्या आते हैं? एम। तो करेक्ट सेंटेंस पता है क्या होगा ये? I as well as you am a teacher. बात आई समझ में? एक और सेंटेंस लेता हूं। अगर ये ऐसे होता ना, सब्जेक्ट अगर आगे पीछे होते, लाइक you मेरा सब्जेक्ट 1 होता और आई मेरा सब्जेक्ट 2 होता, और ये कनेक्टेड किससे? एज वेल एज से, तो क्या हो जाएगा? You as well as I, you के साथ वर्ब क्या है? देखो वर्ब तो सब्जेक्ट 1 पे डिपेंड करेगी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? आर आ जाएगा। तो सर सब्जेक्ट का होना मतलब सब्जेक्ट 1 का होना वो क्या है, वो बहुत ज्यादा मैटर करता है। ठीक है, you as well as I are a teacher, ये करेक्ट होगा। ठीक है, और ये भी अपने में करेक्ट है।
As I as well as you am a teacher and you as well as I are a teacher, दोनों करेक्ट सेंटेंसेस है। तो सब्जेक्ट वन क्या है वो बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। ठीक है सर, मज़ा आ रहा है। I hope आपको जो टेस्ट है अपना वर्बल पढ़ने का वो बहुत ही चेंज लग रहा होगा। इस तरीके से शायद ही किसी ने आपको पढ़ाया होगा। खैर एनीवेज आगे चलते हैं। अब कुछ वर्ड्स और होते हैं हमारे, रूल नंबर 11 की बात करता हूँ। जैसे कि आपका होता है आइदर, ठीक है, then neither, और होता है आपका not only. ठीक है, ये तीन वर्ड हो गए, not only, ठीक है, ये वर्ड्स हो गए। ठीक है, और आइदर के साथ आपका पता है क्या लगता है, आइदर के साथ हमेशा और लगता है, नाइदर के साथ आपका नॉर लगता है, not only के साथ हमेशा बट ऑल्सो लगेगा। ये बात ध्यान से समझ लेना, ठीक है भाई। आइदर के साथ और लगता है, नाइदर के साथ नॉर लगता है, not only के साथ बट ऑल्सो लगता है। अगर इन दोनों के बीच में आपके पास एक सब्जेक्ट वन है, then उसके बाद अगेन आपके पास सब्जेक्ट टू है कोई, तो इस बात को बहुत प्यारे तरीके से समझना कि इनके आगे आने वाली जो भी वर्ब होगी वो किसके ऊपर डिपेंड करेगी, वो डिपेंड करेगी सब्जेक्ट टू के ऊपर। और इसी के अंदर आने वाले जो भी Pronoun होगा वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो भी डिपेंड करेगा सब्जेक्ट टू के ऊपर। क्या बात कर रहा हूँ, इसको बहुत प्यारे तरीके से समझते सर। मैंने कहा आइदर she और यू, देखो either this is subject one और सब्जेक्ट टू, ठीक है, देखो आइदर सब्जेक्ट वन और सब्जेक्ट टू, ये हो गया। उसके बाद वर्ब किसके ऊपर डिपेंड करेगी, मेरा सब्जेक्ट टू के ऊपर डिपेंड करेगी। यू क्या है मेरा, यू के साथ जो वर्ब आते हैं वो क्या आती है, हैव आते हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, have. Either she और you have done. अब यहाँ पे Pronoun लगाना है तो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, सब्जेक्ट टू के ऊपर। यू का Pronoun क्या होता है, योर होता है, तो क्या हो जाएगा, your homework. Either she और you have done your homework, ये मेरा करेक्ट ग्रामर होगा सर। आगे देखते हैं, नाइदर ही नॉर आई, देखो नाइदर के साथ सब्जेक्ट वन, नॉर के बाद सब्जेक्ट टू, ठीक है, वर्ब किसके ऊपर डिपेंड करेगी मेरी, सब्जेक्ट टू के ऊपर डिपेंड करेगी। तो आई के साथ वर्ब क्या आएगी मेरी, हैव आएगी। नाइदर ही और I have done, अब अगेन जो मेरा Pronoun होगा किसके ऊपर डिपेंड करेगा, सब्जेक्ट टू के ऊपर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे मेरा आई का जो Pronoun हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा माई। तो करेक्ट मेरा क्या हो जाएगा, either he nor I have done my homework today. ठीक है सर, मजा आ रहा है, चलें आगे। I hope आप लोग प्रॉपर इसके नोट्स जो है ना वो बना रहे हैं। अगर नोट्स नहीं बनाओगे ना भैया तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो देखो मैं आपको बता देता हूँ आगे बढ़ने से पहले कि हमारा एक प्रीमियम कोर्स होता है जिसके अंदर आपको इंडिया के टॉप फैकल्टीज़ के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, राइट। उसी के साथ साथ आपको हैंड रिटन बुक्स जो कि आपके फैकल्टीज़ ने खुद आपके लिए डिज़ाइन की है, हाथों से लिखी है वो किताब, वो आपके घर तक डिलीवर होती है। उसी के बाद आपको मिलते हैं एग्जाम स्पेसिफिक मॉक्स, जहां पर आप हर एक chapter wise, full length wise अपनी तैयारी को प्रॉपर जज कर सकते हो कि कहां किस चैप्टर के अंदर आप लैग कर रहे हैं। इसी के साथ आपको लाइव मेंटोरशिप मिलती है, जहां पे हमारे फैकल्टीज जो हमारे टॉपर्स होते हैं उनके साथ बैठकर आपको गाइड कर रहे होते हैं कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या चीज़ें इनपुट डालें अपनी तैयारी के अंदर, क्या आप जो है इन दिनों फालतू ही कर रहे हो जिसको आपको बचना चाहिए। इसी के साथ लाइव मैराथन्स आपकी फैकल्टी शेड्यूल करते हैं, जहां आपको हर एक चैप्टर के ऊपर भरपूर प्रैक्टिस लाइव कराई जाती है। सो अगर आपको हमारे प्रीमियम कोर्स से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, सो ये आपकी स्क्रीन के ऊपर ही जो नंबर दिया हुआ है इसके ऊपर आप व्हाट्सएप ड्रॉप कर सकते हैं और हमसे हमारे प्रीमियम बैचेस की डिटेल्स ले सकते हैं। सो चलते हैं सर, अब आगे चलते हैं। रूल नंबर 12 की बात करते हैं। तो रूल नंबर 12 क्या है? कुछ वर्ड्स होते हैं हमारे पास, बहुत प्यारे से रूल है ये, बहुत प्यारा और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। रूल क्या है सर? आपके पास होते हैं ईच और एवरी, ठीक है। अगर आपके पास ये दो वर्ड्स हैं और उसके बाद आपको मिल रहा है सब्जेक्ट 1, then and, और फिर उसके बाद अगेन आपको मिल रहा है ईच और एवरी, ठीक है, then subject 2 आगे। तो इसके आगे आने वाली जो वर्ब होगी, यहां पर इसके आगे आने वाली जो वर्ब होगी सर वो हमेशा सिंगुलर होगी, हमेशा ही सिंगुलर होगी। और जो Pronoun होगा, और जो हमारा Pronoun होगा वो सब्जेक्ट 2 के ऊपर डिपेंड करेगा। अब आप में से बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर इतने सारे रूल हैं, कैसे याद करेंगे, बहुत सारा रट्टा मारना पड़ जाएगा। नहीं, आपको रट्टा नहीं मारना। What you have to do, अपना जो रजिस्टर है, देखो वर्बल एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आपको डेली बेसिस पर रिवाइज करना पड़ेगा। देखो अब जो मैं बात आपको बताने जा रहा हूँ ना, जितने भी बच्चे इस बात से अग्री करते हैं वो कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे जरूर बताना। देखो सर, हम ऑलरेडी अपनी नॉर्मल जिंदगी के अंदर इंग्लिश बहुत ज़्यादा गलत तरीके से बोल चुके होते हैं, तो हमें सही चीज़ डाइजेस्ट करने में भी थोड़ा सा वक्त लग जाता है। तो अभी आपको करना क्या है, डेली पैसिव रिवीजन करना शुरू करना है। अब ये पैसिव रिवीजन क्या है? फॉर एग्जाम्पल हमने नाउन्स कंप्लीट कर लिया, अब आप जब डेली बेसिस पे नाउन्स को रिवाइज कर रहे हैं तो आपको एक्टिव रिवीजन नहीं करनी, आपको पैसिव करनी है। मतलब आपका मन है कि भाई मुझे नाउन को रिवाइज करना है, तो अभी आपकी नोटबुक बंद है, उस नोटबुक खोलने से पहले आपको खुद सोचना है कि नाउन के कितने रूल मेरे माइंड के अंदर अभी हैं।
इससे होगा क्या, धीरे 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 वो जो रूल है आपके माइंड के अंदर बैठना शुरू हो जाएंगे और आप जो है जो ग्रामर अगर आपके आसपास कोई गलत बोल भी रहा है या बुक्स के अंदर कभी आपको ग्रामर गलत मिल रही है, आप उसको पकड़ना शुरू कर देंगे। सो पैसिव रिवीजन करनी है, बुक खोल, अपने नोट्स खोलने से पहले खुद सोचना है कि कहाँ जो है मुझे कितने रूल्स याद है। उसके बाद तो आपको एक्टिव रिवीजन मतलब देखना ही है। अब ऐसा थोड़ी ना कि आपको डे वन से सारे रूल दिमाग में बैठ जाएंगे, ये वक्त लगेगा सर, थोड़ा सा वक्त लगेगा, बट आप जो है प्रॉपर अच्छे से तैयार हो जाओगे। तो इस चीज़ को ध्यान रखना। तो मैंने क्या कहा, अगर मेरे पास ईच और एवरी मिल रहा है सब्जेक्ट 1 और एंड then again each और एवरी मिल रहा है then subject 2, तो मेरी जो वर्ब होगी वो सिंगुलर होगी, Pronoun मेरा सब्जेक्ट 2 के ऊपर डिपेंड करेगा। क्या बात कर रहा हूँ ये देखते हैं। ईच बॉय क्या हो गया सब्जेक्ट 1 एंड ईच गर्ल क्या हो गया सब्जेक्ट 2, वर्ब क्या आएगी सिंगुलर, तो क्या हो जाएगा इज. आगे जो मेरा Pronoun है डूइंग, अब ये किसके ऊपर डिपेंड करेगा, ये सब्जेक्ट 2 के ऊपर डिपेंड करेगा। तो सब्जेक्ट 2 क्या है, गर्ल है, फेमिनिन है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, हर हो जाएगा। Each boy and each girl is doing her work silently. ठीक है, आगे देखते हैं every women and every man, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये देखो वुमेन मेरा क्या हो गया सब्जेक्ट 1, ठीक है, मैन क्या हो गया सब्जेक्ट 2। अब यहाँ पे क्योंकि मेरे पास वर्ब नहीं है, यहाँ पे क्या है मोडाल है, तो वर्ब की तो कहानी खत्म ही हो गई, मोडाल है क्योंकि मेरे पास। आगे मेरा Pronoun जो है किसके ऊपर डिपेंड करेगा, सब्जेक्ट 2 पे, तो वो क्या है मैन, मैस्कुलिन है, तो क्या हो जाएगा his fundamental rights. Every woman and every man must know his fundamental rights. बात आई समझ में, अच्छा रूल है। आगे चलते हैं। तो सर आज का लास्ट रूल है हमारा ये Pronoun का, और इसके बाद आपकी स्क्रीन के ऊपर कुछ प्रैक्टिस के क्वेश्चंस आएंगे जो कि होमवर्क क्वेश्चंस होंगे। आपको क्या करना है, उन क्वेश्चंस को होमवर्क के अंदर अटेम्प्ट लेना है और then next class के अंदर मैं उनको बहुत अच्छे से डिस्कस करूंगा। रूल नंबर 13 क्या कहता है, रूल नंबर 13 कहता है कि अगर आपको कुछ वर्ड्स मिल रहे हैं लाइक समबडी, ठीक है, then someone, then anybody, ठीक है, anyone, then nobody, no one, ठीक है, एवरीबडी, ये बड़ी और वन वाले हैं सारे, है ना, एवरीबडी और एवरीवन। अगर आपको इस तरीके के कुछ वर्ड्स मिल रहे हैं तो सबसे पहली चीज कि इनकी जो वर्ब होगी, इनकी जो वर्ब होगी वो हमेशा ही क्या होगी, इनकी वर्ब हमेशा सिंगुलर आएगी, ठीक है, वर्ब हमेशा सिंगुलर होगी। और अगर आपको इनका पॉजेसिव दिखाना है, इनका अगर अधिकार दिखाना है, इनका अगर अधिकार आप दिखाओगे तो हमेशा किससे दिखाओगे, वो हमेशा आपको दिखाना है हिज से।
ठीक है, वहां पे आपको एग्जामिनर हर भी देगा, ठीक है, देयर भी देगा, ये आपको इस्तेमाल नहीं करने, इनका पोजीशन जो है हमेशा हिस्से ही दिखाना है। देखो ग्रामर क्या करती है, ग्रामर ये मैं नहीं कह रहा भाई, जो कि ग्रामर कह रही है मैं आपको वो बात बता रहा हूँ। हमारी ग्रामर जो है मैस्कुलिन मैन थोड़ी सी ओरिएंटेड है, मतलब कि थोड़ा सा मैन को महत्व इन्होंने ज़्यादा दिया है, तो इसीलिए जब भी ये जैसे समबडी, अब समबडी के अंदर मुझे तो पता नहीं चल रहा है कि वो मैन की बात हो रही है या फीमेल की, फेमिनिन की बात हो रही है या मैस्कुलिन की बात हो रही है, लेकिन जब मैं Pronoun इनका इस्तेमाल करूंगा, मुझे जब इनको अधिकार दिखाना होगा, इनके पॉजिटिव दिखाना पड़ेगा, तो मुझे मैस्कुलिन को ही जो है प्रेफरेंस देनी है। मैं क्या बात कर रहा हूँ, देखो everybody in the class dash singular verb आएगी, क्या हो जाएगा, हैज डन, क्या हो जाएगा, his work हो जाएगा। अभी एवरीबडी से आपको नहीं पता कि यहाँ पे सारे लड़कों की बात हो रही है, सारी लड़कियों की बात हो रही है, यहाँ पे लड़का लड़की मिक्स भी हो सकता है, लेकिन हमें जो पॉजिटिव दिखाना है फिर क्या दिखाना है, मैस्कुलिन ओरिएंटेड ही दिखाना है। जब हम यहाँ पे कॉमन जेंडर की बात कर रहे होते हैं, ठीक है, कॉमन जेंडर जब हमारे पास आता है तो हमें हमेशा प्रेफरेंस मैस्कुलिन को देनी है, ठीक है। नोबडी इन the class, अब देखो नोबडी पता नहीं चल रहा लड़का या लड़की की किसकी बात हो रही है, nobody in the class dash verb बतानी है अगर मुझे, तो वर्ब मेरी सिंगुलर आएगी और आगे मेरा जो Pronoun आएगा वो मैस्कुलिन आएगा, तो क्या हो जाएगा, nobody in the class have, sorry, nobody in the class has done his homework today. बात आ रही समझ में? तो ये था हमारा Pronoun का सारा चट्ठा। हमने 13 रूल सीखे Pronoun के, बहुत शानदार, जहां से एग्जामिनर फ्रीक्वेंटली आपके क्वेश्चंस बनाते हैं। तो अब आपकी स्क्रीन के ऊपर ये 4 एरर स्पॉटिंग के क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये है एरर स्पॉटिंग के, ठीक है। अब आपको करना क्या है, आपको क्या करना है सर, कमेंट सेक्शन के अंदर एक ही कमेंट के अंदर मुझे चारों के आपको आंसर्स बताने हैं कि कहाँ किस पार्ट के अंदर। फॉर एग्जांपल अगर मान लेते हैं कि यहाँ पर अगर मेरा बी पार्ट के अंदर एरर है तो आप बी पार्ट के अंदर एरर बताएंगे और डैश लगा के बताएंगे कि वहाँ पे क्या करेक्ट होना चाहिए। अगर सेकंड के अंदर मेरा ए पार्ट के अंदर एरर है फॉर एग्जाम्पल, तो आप बताएंगे कि ए पार्ट के अंदर एरर और करेक्ट क्या होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप मुझे कॉमेंट सेक्शन के अंदर इनके आंसर्स जरूर दीजिएगा। सो I hope आपने Pronoun की इस सीरीज को एंजॉय किया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिए इजाज़त। Till then bye bye, take care.